Hello friends, welcome back to my channel. मेरा चैनल पसंद आए लाइक करें, share करें एंड subscribe करें। तो आज हमारे wagad में nag panchmi है और मैंने सुबह सुबह ही अपने नारियल को छील करके रख लिया है, क्योंकि फिर बाद में दूसरे काम में लग जाते हैं ना, तो ये चीज़ें रह जाती है और फिर मुहूर्त भी का समय हो जाता है तो बहुत दिक्कत होती है, एक साथ सारा हम रेडी नहीं कर पाते हैं। तो सारी सामग्री रेडी कर ली है मैंने पूजा के लिए। और जो कल सोमवार को शिवलिंग बनाया था मैंने मिट्टी का, उस बाल्टी में गलने के लिए छोड़ दिया था, तो उस पानी को मैंने पौधों में दे दिया है और क्लीनिंग वगैरह भी कर ली। अब प्लेट भी मैंने रेडी करके रख ली है। भगवान की जो भी मुझे सामग्री मतलब यहाँ चाहिए वो एक ही जगह पर रख लेते हैं ना, तो हमें पूजा करने में बहुत आसानी हो जाती है। तो मैं सारा एक जगह पर इकट्ठा कर लेती हूँ, हर व्रत में मैं यही करती हूँ। और कई बार तो मैं रात में ही अपनी प्लेट रेडी करके रख लिया करती हूँ, क्योंकि सुबह इतना टाइम रहता ही नहीं है तो बहुत दिक्कत होती है फिर, तो मैं पहले ही ये सारे काम करके रखती हूँ। और देखिए मैंने क्या करा है, जहाँ पर पानी रखते हैं ना किचन में, मटकी रखी जाती है पीने का पानी, वहाँ पर ये बना रही हूँ। हमारे wagad में यही होता है, इसी तरह बनाते हैं सभी लोग, तो मैंने भी यही फॉलो करा है। तो देखिए मैं नाग नागिन का घर बना रही थी, तो पहले चौकोर इस तरह से कर लिया और उसे थोड़ा सा डेकोरेट भी कर लिया ताकि थोड़ा सुंदर दिखेगा। चार पाँच दिन तक घर में रहेगा तो सुंदर तो दिखना ही चाहिए ना। तो बस इस तरह से डेकोरेट करा। उसके बाद सबसे पहले मैं नागिन बनाऊंगी, क्योंकि वो तो घर की मालकिन है, उसे तो बनाना ही था। तो पहले मैंने नागिन बना ली, उसके बाद में उसके चार बच्चे बनाएंगे। तो इस तरह से ये बन जाएगा। उसके बाद में हम पूजा शुरू करेंगे। उसके बाद हम करेंगे दीपक, धूप, अगरबत्ती, ये सब कर लेंगे, कथा सुन लेंगे और आरती वगैरह भी कर लेंगे, नारियल चढ़ा देंगे, तो ये हो जाएगा। उसके बाद में जब हम रात में व्रत खोलते हैं ना, तब इनका जो प्रसाद बनता है वो कच्चे आटे का, वो लेकर के ही व्रत खोला जाता है। सो हमारे wagad में तो nag panchmi की इसी तरह पूजा होती है। आपके वहाँ किस तरह से होती है मुझे ज़रूर बताएं। और देखिए जो मोली रहती है वो मैंने सभी को एक साथ ही पहना दी है। इनको वस्त्र गिना जाता है ना, तो मैंने सभी को एक ही साथ दे दिया, अलग-अलग तो दे नहीं पाते थे, तो इस तरह से कर लिया। और देखिए मैं नारियल वगैरह भी चढ़ा लूँगी। तो चलिए अब इसकी थोड़ी सी कथा भी सुन लेते हैं और थोड़ा बोर भी हो लेते हैं। तो एक घर में क्या होता है, सात बहुएं होती है, छः बहुओं को सासू जी बड़ा प्यार करती है, लेकिन एक को थोड़ा सा नेगलेक्ट किया जाता है क्योंकि उसके पीहर में कोई था नहीं और उसके गोद भराई का समय हो रहा था, तो गोद भराई कौन करेगा जब कोई है ही नहीं। तो वो बड़ी दुखी होती है और उसे खीर बनती है घर में, वो भी खाने को नहीं दी जाती है। लेकिन थोड़ी सी तपेले में बर्तन में जो चिपक जाती है वो निकाल करके वो नदी पर जाती है, बर्तन साफ करती है, सोचती है बाद में खा लूँगी, लेकिन वहाँ पर एक नागिन होती है, वो ये सब खा लेती है। बदले में वो उसके पीहर वाले बनते हैं और उसके सारे दायित्व पूरे करते।